Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स IGNOU में अपना एडमिशन ले चुके हैं और एडमिशन कैंसिल करना चाहते हैं किसी भी कारणवश, तो उसके लिए क्या प्रोसीजर होगा, कितनी फ़ीस उनको रिफंड मिलेगी, क्या IGNOU की ADMISSION CANCELLATION POLICY है, पूरी डिटेल्स आपको दिखा रहा हूँ। एग्जैक्ट नोटिफिकेशन आपको दिखाऊंगा, लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूँ, जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि IGNOU से जुड़े हुए अपडेट्स और जो भी वीडियोज़ हम अपलोड करें वो आप लोगों तक पहुंच सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सअप और Telegram ग्रुप के लिंक दिए गए हैं, जहां पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि जब भी आप अपना एडमिशन कैंसिल करेंगे तो मिनिमम 200 तो आपके डिडक्ट होने ही हैं, चाहे आप विद इन टाइम कर लो, क्योंकि दो सौ रुपये non refundable admission registration fees होती है जो कि आपकी डिडक्ट होगी होगी। इसके अलावा कुछ अन्य क्लोज हैं, कुछ टाइम की डेडलाइंस है, जितने दिन तक आप करेंगे उतना ही फिर रिफंड आपको मिलेगा। और पूरे डिटेल्स आपको दिखा रहा हूँ। पहला पॉइंट आप देख सकते हैं, अगर आप ADMISSION CANCELLATION के लिए अप्लाई करते हैं जो उस पर्टिकुलर सेशन के लिए जिसमें एडमिशन करने की लास्ट डेट से पहले पहले आप अप्लाई कर देते हैं तो आपका दो सौ रुपये सिर्फ डिडक्ट होगा। इसके अलावा अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप एडमिशन करने की लास्ट डेट उस सेशन की ओवर हो चुकी है और उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर आप अपना ADMISSION CANCELLATION अप्लाई करते हैं तो आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़ ओनली, यानी कि पाँच सौ रुपये केवल डिडक्ट होगा, बाकी फ़ीस आपकी रिफंड कर दी जाएगी। इसके अलावा अगर एडमिशन करने की लास्ट डेट पर्टिकुलर सेशन के लिए ओवर होने के तीस दिन के अंदर अंदर आपका ADMISSION CANCELLATION अप्लाई होता है तो आपकी पूरी हज़ार रुपये फ़ीस कटेगी। इसके अलावा बाकी बची हुई फ़ीस आपकी रिफ़ंड कर दी जाएगी। अगर आप एडमिशन की लास्ट डेट ओवर होने के, एडमिशन फॉर्म पर्टिकुलर सेशन के लिए क्लोज होने के तीस दिन के बाद अप्लाई करते हैं तो कोई भी रिफ़ंड आपको नहीं दिया जाएगा, पूरी फ़ीस आपकी डिडक्ट हो जाएगी, कोई भी रिफ़ंड आपका इसमें नहीं मिलेगा। तो ये तो ADMISSION CANCELLATION POLICY IGNOU की है। अब एडमिशन कैंसिल करने के लिए प्रोसीड कैसे करना आपको ये भी मैं बता दूं। एडमिशन कैंसिल करने के लिए आपको रजिस्टर्ड यूज़र लॉगिन जो आईडी है समर्थ पोर्टल पे पर्टिकुलर सेशन पे आना है, पर्टिकुलर सेशन पे अपना रजिस्टर्ड यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा एंटर करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपको फ्रंट पेज में डिस्प्ले करेगा कैंसिल योर एडमिशन करके, ब्लिंक करेगा, जिस पे आप क्लिक करके अपना ADMISSION CANCELLATION प्रोसीड कर सकते हैं। लेकिन कुछ कोर्सेज में वो टेम्परेरी अनअवेलेबल दिखाए तो आप अपने रीजन दिए गए रीजनल सेंटर को ईमेल करके भी अपना ADMISSION CANCELLATION प्रोसीड करवा सकते हैं। ईमेल करते तो उसमें पूरी डिटेल्स आप मेंशन करके आप जो भी आपके पास डिटेल्स होगी, मैंने ये एडमिशन किया था, ये कंट्रोल नंबर है, ये इनरोलमेंट नंबर और मेरा एडमिशन कैंसिल करना चाहता हूँ, तो पूरा उसमें आपको मेंशन करना पड़ेगा, तो भी आपका ADMISSION CANCELLATION regional centre proceed कर सकता है। तो ये थी डिटेल्स हमारी आज की IGNOU की। फर्दर IGNOU से जुड़े हर अपडेट जानने के लिए आप हमारे चैनल AIS EDUCATIONS को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।